भारतीय सीमा में पकड़ी गई pakistan की बोट अल हज, नौ गिरफ्तार। जानते हैं क्या है पूरा मामला। नमस्कार, BIG Headlines देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ भूमिका। गुजरात एटीएस के साथ एक संयुक्त अभियान में इंडिया कोस्ट गार्ड ने नौ क्रू मेंबर्स के साथ एक pakistani boat अल हज को अरब सागर की भारतीय सीमा में लगभग 280 करोड़ रुपए की हेरोइन ले जाते हुए पकड़ा है। आगे की जांच के लिए pakistani boat को जखाऊ ले जाया जा रहा है। इंडिया कोस्ट गार्ड के अधिकारी ने बताया कि pakistani boat अल हज पर नौ क्रू मेंबर सवार थे और बोट बीती रात भारतीय जल सीमा में प्रवेश कर गई। खुफिया जानकारी मिलने के बाद गुजरात एटीएस और इंडिया कोस्ट गार्ड की टीम मौके पर पहुंची। उन्हें देखकर pakistani boat पर सवार क्रू मेंबर हेरोइन के पैकेट्स को पानी में फेंक कर भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाए। उन्होंने आगे कहा कि हेरोइन के पैकेट बरामद कर लिए गए हैं। साथ ही pakistani boat तेज स्पीड से चलने में सक्षम थी, लेकिन जब pakistani क्रू मेंबर्स ने बचकर निकलने की कोशिश की तो रोकने के लिए इंडिया कोस्ट गार्ड की तरफ से फायरिंग की गई और उन्हें पकड़ लिया गया। वहीं अधिकारी ने बताया कि pakistani boat में सवार एक क्रू मेंबर को चोट भी लगी है, अन्य दो को मामूली चोट आई है और आगे की जांच के लिए उन्हें pakistani boat के आज दोपहर तीन बजे तक जखाऊ पोर्ट पहुंचने की उम्मीद भी जताई गई है। भारतीय सीमा में pakistan की बोट घुसने पर आपकी क्या टिप्पणी है, हमें कमेंट सेक्शन पे जरूर बताएं। तब तक के लिए हमारे चैनल BIG Headlines को सब्सक्राइब करें।